Hello my dear students, this is doctor Akanksha Agarwal आपकी गुरुमा and I welcome you all एक और शानदार अमेजिंग पॉडकास्ट सीरीज सेशन में, जहां आज हम MicrobEs in human welfare को डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स, माइक्रोब सुनते ही हमारी हमेशा हवाइयां उड़ती हैं, हमें हमेशा बीमारी करने वाले बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई एक्सेट्रा याद आते हैं। पर इस चैप्टर में हम अपने माइक्रोब्स की जो ह्यूमन के लिए फायदेमंद वेलफेयर की एक्टिविटीज हैं उन्हें डिस्कस करेंगे। तो माइक्रोब्स जिसमें bacteria, virus, fungi, protozoa, microscopic plants, animals, ये सब आते हैं। ये हर जगह मिलते हैं। हर जगह मतलब हवा में, पानी में, लैंड पे, मिट्टी में, एनिमल प्लांट की बॉडी के ऊपर, बॉडी के अंदर एज पैरासाइट्स एक्सेट्रा। माइक्रोब्स वहां भी मिलते हैं जहां हम जीवन की कल्पना भी नहीं कर सकते हैं, लाइफ पॉसिबल हो ऐसा सोच भी नहीं सकते हैं। जैसे मिट्टी के अंदर डीप मिलते हैं, खौलते हुए लावा में मिलते हैं, स्नो के अंदर मिलते हैं, हाईली एसिडिक एनवायरनमेंट में भी मिलते हैं। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं MicrobEs in human welfare में हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स। घर में काम आने वाले हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स में माइक्रोब्स का कहाँ यूज होता है। पहला यूज हम सब जानते हैं दही जमाने में, यानी मेकिंग कर्ड। इसमें लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया यानी एल ए बी यूज होता है। सबसे पहले दूध को हल्का सा गर्म किया जाता है और इसमें थोड़ा सा दही डालते हैं जो स्टार्टर या इनोकुलम की तरह काम करेगा। हम सब कभी ना कभी बगल वाली आंटी के टिंग टोंग आंटी थोड़ा सा जामन है क्या लेने जरूर गए हैं। तो वो जो लिटिल कर्ड हम ऐड कर रहे हैं उसमें millions of lactic acid bacteria हैं। वो मिल्क की जो शुगर है लैक्टोज, उसको लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट करते हैं लैक्टिक एसिड फर्मेंटेशन के द्वारा। ये जो एसिड्स होते हैं ये मिल्क के प्रोटीन केसीन को कैल्शियम पैराकैसिनेट यानी उसे कोएगुलेट करते हैं, पार्शियली डाइजेस्ट करते हैं और उससे कैल्शियम पैराकैसिनेट में मिल्क प्रोटीन को कन्वर्ट कर देते हैं और इस तरह से दूध दही में कन्वर्ट हो जाता है। दही मिल्क से काफी सुपीरियर है, इसमें विटामिन बी ट्वेल्व स्पेशली बहुत हाई होता है। प्लस हमारे स्टमक में बहुत सारे डिजीज करने वाले जो माइक्रोब्स हैं उन्हें भी ये दही के जो लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया है वो चेक करते हैं, कंट्रोल करते हैं। So curd is very very superior to milk definitely. <coughs> So this is all about in making curd. Curd के बाद में डोसा इडली में भी इन्हें यूज करते हैं और ब्रेड में यूज करते हैं। ब्रेड में यूज करते हैं यीस्ट को, सैक्रोमाइसिस सेरिविसे। यही यीस्ट वाइन और बियर बनाने में भी काम आएगा, तो इसे ब्रूअर यीस्ट भी बोलते हैं, और ब्रेड बनाने में काम आ रहा है तो बेकर यीस्ट भी बोलते हैं। सो सैक्रोमाइसिस सेरिविसे यीस्ट की मदद से ब्रेड बनाई जाती है। सबसे पहले ब्रेड का जो आटा है, घोल है, डो बैटर जो है, उसमें हम यीस्ट डालते हैं। तो यीस्ट सबसे पहले इस आटा या मैदा जिसकी भी ब्रेड बना रहे हैं उसमें जो स्टार्च होगा तो इस यीस्ट के अंदर अमाइलेज होता है जो उसे माल्टोज में तोड़ता है, फिर माल्टेज होता है जो उसे ग्लूकोज में तोड़ता है, फिर इसमें अल्कोहल फर्मेंटेशन होगा जिसके कारण इथाइल अल्कोहल यानी इथेनॉल प्लस सी ओ टू निकलेगी।
अब हम इस ब्रेड को बेक करेंगे, इस आटे को बेक करेंगे और बेक जब करेंगे तो CO2 gas along with ethyl alcohol दोनों भाप बन के उड़ेंगे, इवेपोरेट, और वहां ब्रेड में छोटे छोटे छेद हो जाएंगे, यानी bread becomes porous and soft. ये हो गया ब्रेड बनाने में। तो दही जमाने में एलएबी और ब्रेड के लिए यीस्ट सैक्रोमाइसिस सेरिविसे। इसके अलावा टोडी ड्रिंक एक आती है जो बहुत फेमस ट्रेडिशनल ड्रिंक है साउथ इंडिया की। इसमें टोडी पाम, एक खजूर का पेड़ है, उसमें कट लगाकर एक मटकी लगा देते हैं और रात भर उसका सैप कलेक्ट होता है और इसमें भी नेचुरल फर्मेंटेशन होता है यीस्ट के द्वारा, जिससे ये टोडी ड्रिंक बनती है साउथ इंडिया की, बहुत कॉमन। इसके अलावा फिश, सोयाबीन और बैम्बू की शूट्स को भी फर्मेंटेशन करके इनसे अचार या तरह तरह के प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं खाने के। तो ये सब हो गया हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स में। अब आइए हम आ जाते हैं माइक्रोब्स का यूज इंडस्ट्रियल लेवल के प्रोडक्ट्स में। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टूडेंट, छोटा सा चैप्टर है, चार से पांच क्वेश्चंस आते ही आते हैं। इंडस्ट्रियल लेवल पर, हाई लेवल पर जब हमें प्रोडक्ट्स बनाने हैं तो लार्ज वेसल्स में, बड़े बड़े बर्तनों में, टैंक्स में बनाते हैं, जिन्हें फर्मेंटर्स कहते हैं। अब पहला यूज है अल्कोहलिक बेवरेजेस, यानी शराब बनाने में। इसमें दो तरह की ड्रिंक बनेगी। हमें पता है नेचुरल फर्मेंटेशन थर्टीन, तेरह परसेंट तक मैक्सिमम अल्कोहल प्रोड्यूस हो सकता है, उसके बाद यीस्ट मर जाता है, टॉक्सिक होता है ये अल्कोहल। तो नेचुरली जो फर्मेंटेशन होगा उन ड्रिंक्स में केवल थर्टीन परसेंट तक ही अल्कोहल कंटेंट रहेगा, यानी लो अल्कोहल कंटेंट रहेगा, जैसा कि बियर और वाइन में रहता है। पर अगर आपको हाई अल्कोहल कंटेंट चाहिए थर्टीन, तेरह परसेंट से ज्यादा, तो इसमें डिस्टिलेशन करना पड़ता है, जैसे कि whisky, brandy, vodka, rum, gin उनमें होता है। नाउ यानी यहां पर जो अल्कोहलिक बेवरेज बनेगा वो दो बातों पर डिपेंड कर रहा है। नंबर वन, हम प्रोसेसिंग क्या कर रहे हैं, नेचुरल फर्मेंटेशन ओनली या विथ डिस्टिलेशन। और दूसरा, रॉ मटेरियल क्या यूज कर रहे हैं। रॉ मटेरियल की ट्रिक है ए एफ एम सी। ए मतलब अल्कोहल का raw material, F M C fruit juices हो सकते हैं जैसे ग्रेप जूस से वाइन बनती है, एम मोलासेस हो सकता है गन्ने का शीरा, और सी से सीरियल हो सकते हैं, माल्टेड सीरियल जैसा कि बार्ले यूज करते हैं बियर बनाने में। तो type of raw material and type of processing से अल्कोहलिक ड्रिंक्स बनेंगी अलग अलग। चलिए अब आइए हम आ जाते हैं सेकेंड इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट पर, विच इज एंटीबायोटिक। ये ऐसी केमिकल्स हैं जो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म से प्रोड्यूस होंगे और किसी दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म्स को मारेंगे। एंटी मतलब अगेंस्ट, बायो मतलब लाइफ, उनकी जिंदगी के खिलाफ काम करेंगे। पहली एंटीबायोटिक की जो खोज की थी वो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। It was a chance discovery, chance से खोज हुई थी। वो स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया पे काम कर रहे थे और उन्होंने देखा कि कुछ बैक्टीरिया की कॉलोनीज मर गई, दे कुड नॉट ग्रो। क्यों? क्योंकि उनके आसपास एक मोल्ड, एक फंजाई पेनिसिलियम ग्रो कर गया था। उन्हें समझ आया इस पेनिसिलियम से कोई केमिकल निकला है जिन्होंने इस बैक्टीरिया को मार दिया। उन्होंने इस केमिकल को पेनिसिलिन नाम दिया, पहली एंटीबायोटिक जो खोजी गई। पर उन्होंने इसका यूज नहीं किया था ट्रीटमेंट में। नाइनटीन 1939 से 45 के बीच में जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ तो फूलों की चेन, फ्लावर की चेन यानी फ्लोरे और चेन ने इसे अमेरिकन सोल्जर्स को ट्रीट करने में यूज करा। और <coughs> जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ 1945 में तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, फ्लोरे और चेन तीनों को जॉइंट नोबेल प्राइज दिया गया। सो, आज हम जिंदगी इमेजिन भी नहीं कर सकते एंटीबायोटिक के बिना। एंटीबायोटिक से बहुत सारी बैक्टीरियल डिजीजेस को ट्रीट किया जाता है। जैसे यहाँ पर चार एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, लेप्रेसी यानी कुष्ठ रोग, डिफ्थीरिया गलखोटू जो कॉर्नी बैक्टीरियम डिफ्थीरी बैक्टीरिया से होती है, देन um, uh, काली खांसी बॉर्डेटेला पर्ट्यूसिस से होती है जिसे हम वूपिंग कफ कहते हैं, और प्लेग uh, uh, जो यर्सीनिया पेस्टिस से होता है। तो प्लेग, कुष्ठ रोग यानी लेप्रेसी, गलखोटू यानी डिफ्थीरिया एंड काली खांसी यानी वूपिंग कफ। पर बहुत सारी और भी जितनी भी बैक्टीरियल डिजीज हैं। तो ध्यान रखिएगा, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने खोज की थी, डिस्कवरी की थी, लेकिन फ्लोरे और चेन ने उसको यूज किया था as medicine to treat American soldiers during second world war. ये अगेंस्ट लाइफ तो बैक्टीरिया के हैं, माइक्रोब जिन्हें मार रहे हैं, हमारे लिए ह्यूमन के लिए तो प्रो लाइफ है, हमारी जिंदगी के लिए तो हेल्पफुल है। नाउ थर्ड इंडस्ट्रियल लेवल के प्रोडक्ट्स में हमें पढ़ना है एंजाइम्स। एंजाइम्स में हमें तीन मेन एंजाइम्स पढ़ने हैं। नंबर वन लाइपेज। लाइपेज नाम से समझ में आ रहा है लिपिड को तोड़ सकते हैं, यानी जो हमारे गंदे कपड़े हैं, लॉन्ड्री, उनमें जो ऑयल के, तेल के दाग हैं, उनको हटाने में काम आते हैं। Remove oily stains in laundry, यानी ये डिटर्जेंट्स में ऐड किए जाते हैं। Number two protease and pectinase. ये जो बाजार का फ्रूट जूस होता है एकदम क्लियर, उसको क्लैरिफाइंग करने के काम आते हैं। एंड तीसरा very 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 important streptokinase, जो स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया से मिलता है। ये स्ट्रेप्टोकाइनेज क्या करते हैं स्टूडेंट्स? स्ट्रेप्टोकाइनेज पहले जेनेटिक इंजीनियरिंग से मॉडिफाई करेंगे और किन्हें देते हैं, ध्यान से सुनिए, जिन्हें मायोकार्डियल इंफार्क्शन हुआ है, यानी हार्ट की मसल की ब्लड सप्लाई डैमेज हुई है जिसके कारण हार्ट अटैक हुआ है, उनमें जरूर क्लॉट्स बन गए हैं, उन क्लॉट्स को गलाने के लिए, रिमूव करने के लिए, यानी क्लॉट बस्टर की तरह स्ट्रेप्टोकाइनेज एंजाइम के इंजेक्शंस दिए जाते हैं। नाउ नेक्स्ट इंडस्ट्रियल लेवल पर हमें ऑर्गेनिक एसिड्स पढ़ने हैं। जैसे हम जानते हैं लैक्टिक एसिड बनाएगा लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया, इसी तरह ब्यूटायरिक एसिड बनाएगा क्लॉस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, इसी तरह एसिटिक एसिड बनाएगा एसिटोबैक्टर एसिटाई बैक्टीरिया। ये तो आसान है, LAB lactic acid, Clostridium butylicum butyric acid, Acetobacter aceti acetic acid. जो कंफ्यूज करता है वो है सिट्रिक एसिड, ये एस्परजिलस नाइजर नाम के फंगस से मिलता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बनता ही बनता है। अब इसके अलावा कुछ और बायोएक्टिव मॉलिक्यूल्स हैं जिनमें हमें दो याद रखने हैं। साइक्लोस्पोरिन ए, And statins. Cyclosporin A immunosuppressant है, ये ट्रांसप्लांटेशन के टाइम पर दी जाएगी, रिसिपिएंट को जिंदगी भर लेना पड़ता है, इम्यून सिस्टम को सप्रेस करते हैं ताकि रिजेक्शन ना हो ट्रांसप्लांटेशन का। ये किससे मिलता है? इसकी ट्रिक है three funky cycles, three funky cycle, cycle मतलब साइक्लोस्पोरिन ए की बात कर रहे हैं, थ्री फंकी, थ्री मतलब ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम और फंकी मतलब ये एक फंजाई है जिससे ये केमिकल मिलता है। नाउ स्टैटिन, स्टैटिन, स्टैटिन्स मिलता है मोनस्कस परप्यूरियस नाम के यीस्ट से। इसका काम है स्टैटिक यानी ब्लड के कोलेस्ट्रॉल को कम कर देना। क्यों? क्योंकि ये इनिबिटर की तरह काम करेगा, कॉम्पिटेटिव इनिबिटर की तरह, सबस्ट्रेट जैसा दिखता है जिससे प्रोडक्ट कोलेस्ट्रॉल बनता है, तो अब कोलेस्ट्रॉल कम बनेगा, यानी कि ये कॉम्पिटेटिवली इनिबिट करेगा, अ, अ, कोलेस्ट्रॉल के फॉर्मेशन को। आप इसे ऐसे याद रख सकते हैं, मोना के पेरेंट्स के याच पर मैंने अपनी साइकिल स्टेशन करी है। मोना के पेरेंट्स यानी मोनस्कस परप्यूरिया, याच यानी एक यीस्ट है और इससे स्टैटिन मिलता है। तो यहां से अभी तक मैंने जितना पढ़ाया है 15-20 मिनट, एक क्वेश्चन 100% आने ही आने वाला है कम से कम मिनिमम। तो ये हो गए इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स। तो हाउस होल्ड प्रोडक्ट्स में हमने कर्ड देख लिया, ब्रेड देख लिया, टोडी ड्रिंक देख ली, fish, bamboo shoots and, um, um, soybean देख लिया। एक चीज हमारा रह गया है, अभी अभी बताती हूँ। और इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स में हमने अल्कोहल देख लिया, एंटीबायोटिक्स देख ली, ऑर्गेनिक एसिड्स देख लिए, तीनों एंजाइम्स देख लिए, साइक्लोस्पोरिन ए हो गया और स्टैटिन्स हो गया। आइए चीज की भी बात कर लेते हैं। चीज जो है वो उसमें तीन चीजें हर चीज में अलग अलग है। फटाफट फटाफट, फ फ मतलब फ्लेवर, ट मतलब टेस्ट और ट से टेक्सचर। तो फ्लेवर, टेक्सचर, टेस्ट अलग अलग होता है अकॉर्डिंग टू कौन सा माइक्रोब यूज कर रहे हैं चीज बनाने में। हमें तीन चीज याद रखना है। कैमेम्बर्ट पेनिसिलियम कैमेम्बर्टाई नाम के फंगस से बनेगा, रॉकफर्ट रॉकफर्टाई पेनिसिलियम रॉकफर्टाई नाम के फंगस से बनेगा। तो कैमेम्बर्ट पेनिसिलियम कैमेम्बर्टाई, रॉकफर्ट पेनिसिलियम रॉकफर्टाई। स्विस चीज बैक्टीरिया से बनता है। स्विस चीज में बड़े बड़े छेद हैं जो CO2 gas के इवेपोरेशन के कारण क्रिएट होते हैं। ये बैक्टीरिया बड़ा शर्माता है तो इसका नाम है शर्मनी, प्रोपियोनी बैक्टीरियम शर्मिनाए से बनता है स्विस चीज। चलिए, तो यहां पर हमने हाउस होल्ड और इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स में माइक्रोब्स का यूज देख लिया। अब हम आ जाते हैं माइक्रोब्स एज बायो फर्टिलाइजर्स। फर्टिलाइजर का मतलब खाद की तरह यूज करना। अगर हमने लिविंग ऑर्गेनिज्म से सॉइल की फर्टिलिटी बढ़ाई तो हमें केमिकल फर्टिलाइजर यूज नहीं करने पड़ेंगे, क्योंकि केमिकल फर्टिलाइजर सॉइल की अल्कलिनिटी डिक्रीज कर देते हैं, सॉइल, um, को, अ, फर्टिलिटी को डिक्रीज कर देते हैं, लॉन्ग रन में जाकर एनवायरमेंटल पोल्यूशन करते हैं। तो यहां पर हमें क्या याद रखना है, बायो फर्टिलाइजर में तीन ग्रुप यूज करते हैं, बी बी एफ यानी bacteria, blue green algae and fungi. Bacteria में कौन से यूज करते हैं आपको पता ही है, राइजोबियम जो लेग्यूमिनस प्लांट्स की रूट्स के साथ नॉड्यूल्स बनाता है, देन अजोटोबैक्टर एंड अजोस्पाइरिलम। इसके अलावा मिनरल न्यूट्रिशन में हमने फ्रैंकिया भी पढ़ा है जो नॉन लेग्यूमिनस प्लांट्स के साथ रूट नॉड्यूल बनाता है। ये सब नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया है। इनमें से रोडोस्पाइरिलम और फ्रैंकिया सिम्बायोटिक हैं, अजोटोबैक्टर, अजोस्पाइरिलम ये सब फ्री लिविंग है। नाउ बी से ब्लू ग्रीन एल्गी या साइनोबैक्टीरिया, इसमें हमारे को तीन याद रखने, ऑसिलेटोरिया, एनाबीना और नॉस्टॉक। एनाबीना नॉस्टॉक की सिम्बायोटिक स्पीशीज भी और फ्री लिविंग भी है। ये सब भी नाइट्रोजन फिक्सर्स हैं। ध्यान रखना, चावल की खेती में, पैडी फील्ड्स में साइनोबैक्टीरिया को यूज करते हैं। ये अल्कलिनिटी को रिड्यूस करता है, फर्टिलिटी को इंक्रीज करता है। चलिए अब नेक्स्ट हम आ जाते हैं। ध्यान रखना स्टूडेंट्स, अल्कलिनिटी को रिड्यूस करता है, डिक्रीज करता है और फर्टिलिटी को इंक्रीज करता है, एनसीईआरटी की लाइन है। अब एफ से फंजाई, फंजाई जो है ये रूट्स ऑफ हायर प्लांट के साथ माइकोराइजा एसोसिएशन बना के रहते हैं। इसका सबसे फेमस जीनस है ग्लोमस, ग्लोमस जीनस है, माइकोराइजा की तरह रहता है। ये फॉस्फोरस एब्जॉर्ब करके देगा पेड़ को और बदले में पेड़ से इसे रहने की जगह यानी शेल्टर और खाना यानी फूड मिलता है, क्योंकि फंजाई हेटेरोट्रॉफिक है। <coughs> तो फंजाई को फूड एंड शेल्टर मिला और फंजाई ने फॉस्फोरस एब्जॉर्ब किया, प्लस फंजाई पेड़ को रेजिस्टेंट बना रहा है ड्रॉट से, सूखे से, सैलिनिटी से, यानी उसकी ओवरऑल ग्रोथ डेवलपमेंट करवा रहा है। ठीक है, तो bacteria, rhizobium, Frankia, Azotobacter, Azospirillum, blue green algae, cyanobacteria, Oscillatoria, Anabaena, Nostoc चावल के खेत में यूज करते हैं, और fungi, Glomus genus, mycorrhizal association. अब हम आ जाते हैं microbes as bio control agents. देखिए अभी तक हम पेस्ट यानी फसल को जो कीड़ा खराब करता है उसे मारने के लिए केमिकल पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड यूज करते हैं। इनके अपने हार्म है, ये एनवायरमेंटल पोल्यूशन कर रहे हैं, ये सॉइल की फर्टिलिटी को भी डिक्रीज कर रहे हैं, ये टॉक्सिक भी होते हैं, जहरीले भी होते हैं। प्लस जब मैंने एक इंसेक्टिसाइड छिड़का तो ना सिर्फ टारगेटेड इंसेक्ट जिसे मुझे खत्म करना है, बल्कि नॉन टारगेटेड इंसेक्ट भी खत्म हो जाते हैं, <clears throat> उनका भी लॉस हो जाता है। प्लस पूरा का पूरा टारगेटेड वाले की पूरी पॉपुलेशन इरेडिकेट हो जाएगी, तो उस पर डिपेंडेंट जो प्रिडेटर शिकारी थे या उस पर रहने वाले पैरासाइट्स है वो सब भी लुप्त हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे, एक्सटिंक्ट हो जाएंगे। यानी उस इकोसिस्टम से बायोडाइवर्सिटी का लॉस हो जाएगा जो इस इकोसिस्टम को लेस स्टेबल बना देगा। मैं ये नहीं चाहती, मैं क्या चाहती हूँ, केवल टारगेटेड वाले पेस्ट को मारूं, नंबर वन, नॉन टारगेटेड को नहीं, और दूसरा उसे भी पूरा इरेडिकेट ना करूं, मैनेजेबल लेवल्स पर उसे मेंटेन करूं। इसके लिए साइंटिस्ट ने यूज करी है बायो कंट्रोल एजेंट्स, यानी इनके जो नेचुरल शिकारी हैं, नेचुरल प्रिडेटर्स हैं, उन्हें साइंटिस्ट यूज करने वाले हैं। तो यहां पर हम मैनेजेबल लेवल पर रखेंगे। ऑफ कोर्स इसके लिए आपको क्या आइडिया होना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि जो शिकारी आप इंट्रोड्यूस कर रहे हो और जिस फसल को, जो कीड़े को आपको मारना है, पेस्ट, उनकी लाइफ साइकिल क्या है, उनका फीडिंग पैटर्न क्या है, उनकी हैबिटेट क्या है, कहाँ रहते हैं, क्या खाते हैं, क्या लाइफ साइकिल है, वो सब नॉलेज होना चाहिए।
तो आइए यहाँ पर हम एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स लर्न करते हैं। इसमें पहला है, इसकी ट्रिक है लेडी, लेडी एल ए, यानी लेडी बर्ड से एफिड कंट्रोल करते हैं। लेडी बर्ड एक बीटल है, रेड एंड ब्लैक मार्किंग्स होती हैं बॉडी पे, इससे एफिड कंट्रोल करते हैं। ले नाउ डी, डी मतलब D Y, D Y, lady and man, तो डी वाई मतलब ड्रैगन फ्लाई और मैन मतलब इससे हम मॉस्किटोज कंट्रोल करते हैं। तो लेडी एंड मैन यानी लेडी बर्ड से हम कंट्रोल करते हैं एफिड्स को एल ए, और डी और एम यानी ड्रैगन फ्लाई से हम मॉस्किटो को कंट्रोल करते हैं। ठीक है, ये उनके नेचुरल शिकारी हैं। चलिए अब तीसरा, lady and man in black, black मतलब बी, बी से ब्लैक, बी से बैसिलस थ्यूरिनजिएंसिस बीटी, इससे हम कंट्रोल करते हैं बी से बटरफ्लाई के कैटरपिलर्स को, और इसे छिड़कते हैं ब्रासिका, बी से again brassica and fruit trees पर, और ये ड्राइड स्पोर्स के फॉर्म में आते हैं, पानी में सैशे घोलकर और फिर स्प्रे किया जाता है। तो बी से बीटी को यूज करते हैं कंट्रोल करने के लिए, बी से बटरफ्लाई कैटरपिलर को किल करते हैं, और बी से ब्रासिका एंड फ्रूट ट्रीज पे इसके सैशे को पानी में मिलाकर स्प्रे करते हैं। चलिए, so lady and man in black, triad, triad मतलब ट्राइकोडर्मा, ट्राइकोडर्मा फंगस है जो कई सारे रूट के साथ रहता है और उसके कई सारे पैथोजेंस को किल करता है, उन्हें कंट्रोल करता है, रूट इकोसिस्टम को प्रोटेक्ट करता है। Now so lady and man in black, triad, trichoderma, boxing, boxing मतलब बी से है बैक्यूलोवायरसेस, बैक्यूलोवायरसेस में भी एनपीवी न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस जीनस सबसे ज्यादा यूज होता है। ये वायरस ओनली टारगेटेड इंसेक्ट को मारते हैं, नॉन टारगेटेड इंसेक्ट को नहीं मारते हैं। मैमल, फिशेस, बर्ड्स, किसी पर इसका कोई हार्मफुल इफेक्ट नहीं है, यानी नैरो स्पेक्ट्रम है, केवल उसे ही मारते हैं जिसे मारना है। नैरो स्पेक्ट्रम, उसी स्पीशीज को, स्पीशीज स्पेसिफिक होते हैं। ठीक है, तो लेडी बर्ड से एफिड कंट्रोल किया, ड्रैगन फ्लाई से मॉस्किटो कंट्रोल करे, बीटी से बटरफ्लाई कैटरपिलर कंट्रोल किया, ट्राइकोडर्मा से बहुत सारे रूट पैथोजेंस को कंट्रोल किया, और बैकुलोवायरस एनपीवी से टारगेटेड इंसेक्ट को किल किया। डन। नाउ या एक टर्म और बता देती हूँ कि बायो फर्टिलाइजर की जब हम यूज करके खेती करते हैं, यानी जब हम लिविंग ऑर्गेनिज्म से फर्टिलिटी बढ़ाते हैं ना कि केमिकल से, तो उसे ऑर्गेनिक फार्मिंग कहते हैं। चलिए अब आइए हम बात करते हैं microbes in biogas production. Biogas एक मिक्सचर ऑफ गैसेस होती है जिसमें प्रीडोमिनेंटली यानी मेनली मीथेन है, पर मीथेन के अलावा इसमें CO2, H2S और H2 भी होती है। एनसीईआरटी में एक जगह मीथेन प्लस CO2 plus H2 लिखा है, एक जगह मीथेन प्लस CO2 plus H2S लिखा है। तो हमने चारों याद की, मीथेन, CO2, H2 और H2S। ये फ्यूल ईंधन की तरह काम करती है जिससे चूल्हा जलाया जा सकता है, कुकिंग, लाइटिंग सब में से यूज लिया जा सकता है।
ये कैसे बनती है? पहले समझो कि ये बनेगी मिथेनोजेनिक बैक्टीरिया से, जैसे मिथेनोकोकस, मिथेनोबैक्टीरियम एक्सेट्रा। तो ये मिथेनोजन से बनेगी। और मीथेन प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया कहाँ मिलेंगे? नंबर वन, ये मार्शी दलदल वाले एरिया में मिलते हैं, वहां की मिट्टी में। नंबर टू, ये गट ऑफ र्यूमिनेटिंग कैटल्स, जुगाली करने वाले जो जानवर है, गाय भैंस बकरी, उनके गट में मिलते हैं और इसीलिए उनके एक्सक्रीटा गोबर में भी मिलेंगे, ये इसीलिए इसे गोबर गैस भी कहेंगे, उससे भी ये गैस बनाई जा सकती है, डंग, एक्सक्रीटा या गोबर में। इसके अलावा भी थोड़ी देर में बताऊंगी, ये जब सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट लगाते हैं तो उसका जो आखिरी फोर्थ वाला टैंक है एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर, उसमें भी पाए जाते हैं। तो ये एनारोबिकली ग्रो करते हैं, ये सेल्यूलोज को तोड़ते हैं और उस दौरान ये सारी गैसेस निकालते हैं। चलिए, तो बायोगैस प्लांट हमेशा गांव के आसपास लगाया जाता है क्योंकि वहां पे गोबर एक्सक्रीटा बहुत मिलता है, क्योंकि वहां पे गाय भैंस वगैरह पाली जाती हैं। यहाँ पर दो बॉडीज हैं जो हेल्प करती हैं बायोगैस प्लांट लगाने में। Number one, Indian Agriculture Research Institute IARI, और दूसरी Khadi and Village Industries Commission KVIC, full form आने चाहिए। तो खादी एंड विलेज, विलेज गांव, गांव के पास बायोगैस प्लांट होता है, ऐसे अपन याद रख सकते हैं। तो IARI and KVIC। अब होता क्या है इसमें, 10 से 15 feet, 10 to 15 feet concrete, deep concrete का टैंक बनाया जाता है जिसे डाइजेस्टर कहेंगे। इसमें सबसे पहले गोबर पानी में घोल के, यानी डंग एंड वाटर की स्लरी घोल को इस डाइजेस्टर में डाल देते हैं, यानी इस गोबर बायो वेस्ट हमने इकट्ठा कर लिया। अब इसके अंदर मिथेनोजेनिक बैक्टीरिया है जो बायोगैस बनाएंगे। अब इस टैंक के ऊपर हम एक गैस होल्डर लगाते हैं जिसमें ये गैस इकट्ठी होगी और उसका कवर फ्लोटिंग होना चाहिए, अगर फिक्स कवर होगा तो प्रेशर से फट जाएगा, तो फ्लोटिंग कवर लगा देते हैं और इसे हम आसपास घरों से पाइपलाइन से कनेक्ट कर देते हैं। तो जो भी गैस बन रही है वो आसपास घरों में पाइपलाइन से पहुंचा दी जाती है। पर जो कचरा बचा, जो गैस बनने के बाद जो डाइजेस्टेड वेस्ट बचा, वो भी तो ऑर्गेनिक मैटर है भाई, डंग एक्सक्रीटा में ऑर्गेनिक मैटर है, तो वो खाद की तरह यूज करते हैं, उसे अलग से कलेक्ट कर लेते हैं, इसे स्पेंट स्लरी या स्लज यानी कचरा कहते हैं, बचा कुचा, उसे खाद मैन्योर की तरह यूज कर लेते हैं। तो दो फायदे हो गए, बायोगैस गोबर गैस भी मिल गई, इन्फ्लेमेबल गैस, और प्लस हमें मैन्योर खाद भी बन गई। ये हो गया बायोगैस प्रोडक्शन। और अब आइए इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक पर आते हैं। मैंने सीक्वेंस अलग अलग लिया है एनसीईआरटी का, पर पढ़ा एक एक शब्द रही हूं। माइक्रोब्स इन सीवेज ट्रीटमेंट। पहले समझो सीवेज का क्या मतलब है। सीवेज मतलब गटर का पानी, म्युनिसिपल वेस्ट वाटर। इसके में मेन पार्ट एक्सक्रीटा होता है और उसमें भी ह्यूमन एक्सक्रीटा। अब हमारे एक्सक्रीटा में दो चीजें होती हैं, नंबर वन ऑर्गेनिक मैटर और number two microbes. Organic matter जो भी अनडाइजेस्टेड कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट वगैरह निकला है, और माइक्रोब। माइक्रोब दो तरह के होते हैं, ज्यादातर हार्मफुल हैं, बीमारी करने वाले पैथोजेनिक, लेकिन कुछ यूजफुल होते हैं। ध्यान से सुनो, जो यूजफुल होते हैं वो एरोबिक होते हैं।
और हेटेरोट्रॉफिक होते हैं, वो इस ऑर्गेनिक मैटर को खाकर अपनी ऊर्जा लेंगे, ठीक है। अब ये जो यूजफुल वाले थोड़े से लिटिल यूजफुल वाले हैं, इनसे ही हम इस सीवेज के पानी को, गटर के पानी को साफ करेंगे। जो प्लांट लगाएंगे उसे कहेंगे सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स, एसटीपी। आइए समझते हैं। तो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट जो है इसमें चार टैंक्स लगेंगे। पहला टैंक है प्राइमरी सेटलिंग टैंक। इसमें मैं क्या करूंगी, सबसे पहले मैं सीवेज का पानी डालूंगी और छलनियां लगा दूंगी अलग अलग छोटे छोटे छेद की, यानी सीक्वेंशियल फिल्टरेशन करूंगी। इससे जो तैरने वाला, फ्लोट करने वाला कचरा है, पन्नी वगैरह, वो हट जाएगी। तो फिल्टरेशन से फ्लोटिंग डेब्रिस को रिमूव कर दिया। फिर मैं इस पानी को थोड़ा ठहरने दूंगी, यानी सेडिमेंटेशन। तो जो मिट्टी सॉइल है और छोटे छोटे कंकड़ पत्थर यानी स्मॉल पेबल्स हैं जिन्हें ग्रिट कहते हैं, ये भी सेटल डाउन हो जाएंगे। तो मैंने क्या किया, एफ से फिल्ट्रेशन, एफ से फ्लोटिंग डेब्रिस हटवा दिया उससे, और एस से सेडिमेंटेशन, उससे एस से सॉइल, एस से स्मॉल पेबल्स को हटवा दिया। अब जो नीचे बैठा है वो कचरा, उसे कहेंगे प्राइमरी स्लज, पहला कचरा, उसे हम बाहर निकाल के फेंक देंगे। और जो ऊपर ऊपर सुपरनैटेंट तैर रहा है, तो थोड़ा साफ हो गया है, floating debris, small pebbles, soil, वो सब इसमें से हट गई है, कंकड़ पत्थर मिट्टी, इसे प्राइमरी एफ्लुएंट कहेंगे। इसे हम अगले टैंक में लेके जाएंगे। अभी कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म यूज नहीं हुआ, ये प्राइमरी ट्रीटमेंट है, फिजिकल ट्रीटमेंट है जो प्राइमरी सेटलिंग टैंक में हुआ है। अब सेकेंड टैंक को सेकेंडरी सेटलिंग टैंक नहीं कहेंगे माय डियर स्टूडेंट्स, इसे कहेंगे aeration tank, large aeration tank. इस प्राइमरी एफ्लुएंट के अंदर हमारे यूजफुल वाले माइक्रोब्स भी हैं। अब हम यहाँ पे हवा देंगे क्योंकि ये एरोबिक है, कॉन्स्टेंटली इसे मैकेनिकली एजिटेट करेंगे ताकि हवा सबको मिले। तो एयर को पंप इन करेंगे और कांस्टेंट मैकेनिकल एजिटेशन देंगे। इसके कारण से ये जो यूजफुल वाले हेटेरोट्रॉफिक माइक्रोब्स हैं, बैक्टीरिया, फंजाई, ये इस पानी में जो ऑर्गेनिक मैटर है उसे खाना शुरू करेंगे। So by digesting organic matter they will grow and reproduce and multiply in number. इनके जाल बन जाएंगे, मेश बन जाएंगे बैक्टीरिया और फंगल फिलामेंट के, जिसे फ्लॉक्स कहेंगे। अब हो क्या रहा है, ध्यान से सुनिएगा। एक शब्द आता है बीओडी, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। मान लीजिए दो जगह पे मैंने एक एक लीटर गटर का पानी, सीवेज वाटर लिया, एक में एक किलो ऑर्गेनिक मैटर है और एक में चार किलो ऑर्गेनिक मैटर है। तो ज्यादा खाना कहाँ पर है, चार किलो में ज्यादा खाना है, यानी यहाँ ज्यादा ऑक्सीजन की डिमांड होगी क्योंकि यहाँ के बैक्टीरिया फंजाई को ज्यादा खाना है तो ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए, तो इनकी बीओडी ज्यादा होगी। तो ध्यान रखो, जितना ज्यादा ऑर्गेनिक मैटर उतनी ज्यादा गंदा पानी, पॉल्यूटेड पानी और उतनी ज्यादा बीओडी। तो होगा क्या, अब ये तो ऑर्गेनिक मैटर खाते जा रहे हैं, डाइजेस्ट करते जा रहे हैं, तो पानी के अंदर ऑर्गेनिक मैटर कम होता जा रहा है, कचरा कम होता जा रहा है, बीओडी भी कम होता जाएगा। हम बीओडी नापते रहेंगे और जब बीओडी सिग्निफिकेंटली काफी ज्यादा कम हो जाएगा, इसका मतलब पानी काफी साफ हो गया है। अब इस पानी को अगले टैंक में लेके जाएंगे, यहाँ कोई भी कचरा नहीं निकला है, बस ऑर्गेनिक मैटर डाइजेस्ट होके फ्लॉक्स बने हैं। अब हम इसे थर्ड टैंक में लेके जाएंगे, अब कहेंगे सेकेंडरी सेटलिंग टैंक। तो एरेशन टैंक में बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट हो रहा है, सेकेंडरी ट्रीटमेंट, बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट, यानी ऑर्गेनिक मैटर को डाइजेस्ट करा, कचरे को साफ करा।
अब सेकेंडरी सेटलिंग टैंक में जाकर हम इस पानी को फिर से ठहरने देंगे। जब हम ठहरने देंगे, जो ये फ्लॉक्स वगैरह हैं, बैक्टीरिया, फंजाई, ये सब सेटल डाउन हो जाएंगे और ऊपर साफ पानी बचेगा, यानी सेकेंडरी एफ्लुएंट। इसे हम आसपास नदी, तालाब वगैरह में छोड़ देंगे। ये काम तो खत्म हो गया। अब जो नीचे कचरा बचा है, ये दूसरा कचरा है। प्राइमरी सेटलिंग टैंक में प्राइमरी स्लज और प्राइमरी एफ्लुएंट था। सेकेंडरी सेटलिंग टैंक में secondary effluent and secondary sludge, जिसे एक्टिवेटेड स्लज बोलते हैं, वो मिल गया है। अब इसके अंदर बेसिकली फ्लॉक्स हैं, तो इसके कुछ हिस्से को हम पंप बैक करते हैं एरेशन टैंक में इनोकुलम स्टार्टर की तरह, ताकि वहां हमेशा फ्लॉक्स बने रहें, ताकि वहां हमेशा वो फले फूले और जितना पानी आता जा रहा है उसे कचरे को साफ करते रहें। पर मेजर पार्ट को अब हम फोर्थ टैंक पे लेके जाएंगे, एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर। तो वहां पर हम ये फ्लॉक्स को ले गए हैं और हम इन्हें सेटल होने देंगे और वहां मिथेनोजेंस हैं, एनारोबिक कंडीशंस हैं, तो फ्लॉक्स मरने लग जाएंगे और मिथेनोजेंस इन्हें डाइजेस्ट करेंगे, इन्हें खाएंगे और as a result biogas produce होगी। तो हमने क्या किया, हमने पानी को साफ करके नदी में छोड़ दिया सेकेंडरी सेटलिंग टैंक से ही, प्लस हमने एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर, स्लज क्योंकि यहाँ स्लज को डाइजेस्ट कर रहे हैं एनारोबिकली, उससे बायोगैस भी बना ली है। तो देखिए फायदा ही फायदा है। एनसीईआरटी भी लिखती है कि आज तक टिल डेट इंसान के द्वारा बनाई गई कोई टेक्नोलॉजी नहीं है, नो मैन मेड टेक्नोलॉजी जो इस प्राकृतिक माइक्रोब, ये जो यूजफुल वाले माइक्रोब जो पानी साफ कर रहे हैं, सीवेज साफ कर रहे हैं, उसको मैच कर सके। नाउ यहां पर जो डिपार्टमेंट आता है, गवर्नमेंट ने सोचा है कि हम नंबर ऑफ एसटीपीज यानी number of number of sewage treatment plants को बढ़ाएंगे नदियों में, ताकि नदियों में गंदा पानी ना जाए और वो पॉल्यूट ना हो, वरना बहुत सारी वाटर बॉर्न डिजीजेज हो सकती हैं, बीमारियां हो सकती हैं दूषित पानी को पीने से। तो नंबर ऑफ एसटीपीज बढ़ाने के लिए गंगा एक्शन प्लान और यमुना एक्शन प्लान स्टार्ट करा है। गंगा एक्शन प्लान 1985 में स्टार्ट हुआ है और उसके बाद यमुना एक्शन प्लान स्टार्ट हुआ। किन्होंने स्टार्ट करा? ट्रिक है हमारी, men for Ganga and Yamuna. Men, M मतलब मिनिस्ट्री, एन ई एन यानी एनवायरमेंट, फॉर मतलब forest. Ganga Yamuna action plan के लिए मेन फॉर यानी ministry of environment and forest. तो ध्यान रखना I A R I and K V I C biogas plant लगवाने में जिम्मेदार है और ministry of environment and forest action, river action plan यानी एसटीपीज बढ़ाना वो इनका काम होता है। So with this my dear students, microbes in human welfare का पॉडकास्ट कंप्लीट होता है। एक एक शब्द, एक एक एग्जाम्पल, एक एक लाइन एनसीईआरटी की मैंने आपको छपवा दी है दिमाग में। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। फोर टू फाइव क्वेश्चंस आते हैं, very very scoring. I hope आपको इसकी हेल्प हुई है। मिलते हैं अगले सीरीज, इसी सीरीज के अगले लेक्चर में। टिल देन मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं, ढेर सारा प्यार और ढेर सारी blessings. God bless you, thank you.